समाजवादी आवास योजना का शुवारम करेंगे होटल विवानता में 11 बज़े इस कारेक्रम का आयोजन किया जाना है बता दे आपको के पहले चरण में 10,000 आवास की बुनियाद रखेंगे और मौजूदा वित्य वर्ष में 1 लाख आवास बनाने का सरकार का लक्षे और 10,000 जो घर हैं उनकी आज अधार शिला रखेंगे शारिक शेत्र में सस्ते और तिकाव मकान महया करानी की योजना है समाजवादी आवास योजना को लेकर अखलेश कैबिनेट ने पहले ही मंजूर दे दी ती योजना के शुरू होने से मध्यम वर्ष के शहरी लोगों को बड़ी राहत मिलेगी तो बता दे आपो क्या समाजवादी आवास योजना का सुभारम नसीयम अकलेश व्यादफ करने जा रहे हैं इसमें 10,000 जो घर हैं उनकी आधार शिलाज रखी जाएगी और बता दे आपो के मौदूदा वित्यवर्ष में एक लाख घर बनाने की सरकार की योजना है और आम खबर चंदौली सेज हम मुगल सराय रेलवेज जंक्शन पर आग लगी तिर्दाथ पट्रियों के किनारे पड़े लकडी के स्लीपर में आग लग गई बता दे आपो के फायर बिगेट की तीम ने आग पर काबू जारू पालिया है आग में किसी के भी हतात होनी की कोई खवर नहीं है तो चंदौली की मुगल सराय रेलवे जंक्शन पर आग लगी दिर्रात पर्ट्रियों के किनारे पड़े लकडियों के स्लीपर में आग लगी फाइबर गेर की तीम मौके पर पहुंची और आग पर काबू पालिया गया है आग में किसी की भी हतात होनी की कोई खबर नहीं है यह बिलकुल आपके मुगल सराय रेलवे इस्टेशन के पास में ही यह स्लीपर में आग लगी है जो लकड़ी का स्लीपर है और आग बिलकुल कंट्रोल में है यहां पर हमारे फायर टेंडर और यह पंप दो गाडियां लगी हुई है और आग कंट्रोल में है इसमें कोई घ अब ये आग तो लंसम आप एक घंटा मानके चलें एक घंटा क्या स्पास ये दर रामपुर में बंदी की इलाज के दुरान हुई मौत के मामले में नयाम मोडा गया है अब परिजनों ने पुलिस पर बंदी को पीटने का आरोप लगाया है जिससे उसकी मौत हो गई जबकि जेल अदिक्षक की माने तो बंदी को ज्रक्स की आदत थी जिससे लाज की दौरान उसकी मौत हो गया था जहां उसकी तबिख बिगरने पर अस्पताल में भक्ति कराया गया था लेकिन अस्पताल में पपू की मौत हो गई किस दिरोग आने मारा है बिनोचरमा निश्रा एक बिनोचरमा ऐसी है कहां भी ब्लाज़ पर था नहीं हो जीद में पर साथ में बासट बासटोडा किकिन रिशा था इनको 15 सब्बासटा जिदा गृट्बाद कारिक्त इसो अंग्जा रहा था तो इस पार पता अब बड़े बता दे आपको यूपी में पंधुरा आई एस अफसरों के तबात्रे किये गए है बतादे आपको इलाबाद के ढ़नास सिंग को अटा दिया गया है और कौशल लाज शर्मा को इलाबाद के नए डियम बना दिया गया है तो वहीं निखिल शुकला को मुजफर नगर का नया दियम बना गया है इसके साथी बता दे आपको वैवब शुरिवास्ताव बियम बने हैं मौ के बता दे आपको कि पंधुरा आई एस अधिकारियों का बता बातला हुआ है संजीव शरंड प्रमुख सच्चिव बनाए गया है वन एवं पर शुकला की बनाए गया है स्वास एवं परिवार की बता दे आपको कि इलाबाद की दियम को बतला गया है और अब कोशल लाश्चरमा इलाबाद के नए डियम होंगे इलाबाद के नए जो दियम थे भगवान भवनात सिंग उनको हटा गया है और आगरा में एक बार फिर से धर्म परिवर्तन का मुद्दा गर्मा गया है सतरा हिंदू के अपने पहले इसलाम धर्म अपनाय था उसके बाद ती महीने बाद इसलाम छोड़कर नोने फिर से हिंदू धर्म अपना लिया है अश्च्छिनरत आने के महुवला लाश्या की तो धर्म परिवर्तन का जो मामला एक बार फिर से गर्मा गया है पतादे आपको कि यहां मुस्लिम से हिंदू बने 17 लोगों ने दोबारा मुस्लिम धर्म अपना लिया है जानकारी के मुताविक नुले 15 दिसंबर 2014 को हिंदू धर्म अपनाया था और अब इन सभी को शैर अब यह लोग दोबारा इसलाम धर्म कुबूल कर लिये हैं तो बता दे आपको कि एक बार फिर से धर्म परिवर्तन का जो मुद्दा है वो गर्मा गया है तेहले मुस्लिमों ने बता दे आपको हिंदू धर्म कुबूला था दिसंबर 2014 में और अब एक बार फिर से हिंदू धर्म छोड़ कर मुस्लिम धर्म अपना लिया है और बल्या में 20 सड़क पर ही पूरुमंत्री गूरा राम पिट गये पूरुमंत्री को बच्चे बूड़े और जवान सब ने मिलकर पूटा दरसल पूरुमंत्री गूरा राम खोले आम रोड पर अपनी गुंड़ाई ने जमकर उनकी पिटाई लगाई बता दे आपको लागूसों से उनको पीटा गया है जमकर 20 सड़क पर उनकी पिटाई लगाई गई है नेताजी यहाँ पर गुंड़ाई दिखा रहे थे दबंगई दिखा रहे थे और एक ट्रुक ब्राइबर को बिना उसकी गल्ती के पी जो ट्रुक ड्राइबर को बिना किसी गल्ती के पूर्व मंत्री पीट वए थे सिगुस्ताई भीर ने जमकर पिटाई लगाई और वईकानग्व में वसूली ना देने पर पुलिस मूँ तोड़ देती है होमगाड ने वसूली ना देने पर बाइड सवार को बेरहमी से पीचा होम गार्ड की पिटाई से लहू लुहान होकर बाइक सवार पब्लिक के दोड़ाने पर जान बचा कर एटेम में जाखुसा होम गार्ड हरवंश मोहाल है बता दे आपको थानाक श्योतर के नेराना स्वराय की घटना है और पुलिस की आए दिन वसूली से जनता में रोश है आक रोश है तो बता दे आपको के होम गार्ड में एक बाइक सवार को जम कर पीटा है और आए दिन कुलिस की वसूली से अब लोग परिशान हो गए है जंता परिशान हो गई है और जंता में रोश है इस वसूली को लेकर और जंता में रोश है जंता परिशान हो गई है जो भी होगा उसकार कारवाई की जाएगा शोक संदीश और कॉपी पेस्ट राहूल गांधी ने मुबाईल में देखकर शोक संदीश लिखा शोक संदीश लिखने के लिए राहूल ने अपने मुबाईल का सहरा लिया कॉंग्रेस पाध्यक्ष ने मुबाईल से देखकर एक एक लाइन लिखी और करीब पांच मिनट तक मुबाईल पर देखकर मैसेज लिखते रहे बतादे आपको कि नेपाद में भूकम में मारे गए लोगों पर राहूल ने शोक संवेदना व्यक्त की है जिसे एक मुबाईल में से कॉपी करते हुए दिखाई दिये राहूल गांधी बतादे आपको कि एक मुबाईल से कॉपी करकर शोक संवेदना लिखा नेपाल के लोगों के लिए जिस पर विपक्ष ने भी तवाम तरीके के सवाल खड़े कर दिये हैं इसे ही राहूल गांधी के निद्रश्फ को लेकर राहूल गांधी की राजमीती को लेकर विपक्ष हमलावर रहा है और अब शोक संधेश मुबाईल से लिखने के मामले पर भी विपक्ष ने हमला राहूल गांधी पर बोल दिया है दिए जब पार्ट टाइम पॉलिटिशन्स इस तरह की पिटी पटकता के आधार पर पूरे देश में नाटकी मंचन करेंगे तो रंग मंच पर इसका हाश्री यही होगा और इस तोर से पटकता के आधार पर कभी कोई लिख के देगा तो आगे बोलेंगे लिख के देगा तो पढ़ेंगे लिख के देगा तो लिखेंगे तो इस तरह की सिती कम सकम उने अभी और जमीन के हक्तिकत को समझने की जरूरत है आज आप सुने के चमच के साथ पैदा हुए है वो बास सही है लेकिन आपको जबीन के हक्रिकत का अभी भी एहसास नहीं है लेकिन आपको जबीन के अभी भी एहसास नहीं है अगर मैं ये कहूं के राहुल गांधी पगला गए है या ये मैं गहूं राज नहीं थी कि विश्डी में जानते है या मैं ये जानता हूं कि सानुन बाद करने वाले राहुल गांधी क्यों और जो की बाल में क्या अंतर है ये वो नहीं जानते है तो आरोप प्रत्यारोप का दौर जारी है जहां राहूल गांधी लगातार मोदी पर हमलावर हो रहे हैं तो वहीं आप बीज़पी सांसर साक्षी महराज भी राहूल पर हमलावर हो गया है सांतर राजीव शुकला ने साक्शी महाराज को बेहया करा दे दिया तब सुझेका मुझे रखता है कोई मात तो देना हिनी चाहिए जब उनकी पार्टी उन्हों कोई मात तो नहीं देती है तीन बार प्रजानमंत्री उन्हें डाट चुके है इसके बाद भी साक्षी महाराज जज़ेविक्त को शरम नहीं आती है कि बेहया की तरह बोलते रहते हैं तो साक्षी महाराज को कोई एहमियत देनी नहीं चाहिए अगर में आयरवेद के डॉक्टर राकेश अगरवाल ने बाबा रामदेव के दवा पुतर जीवख बीज को लेकर टिपड़ी की है उन्होंने कहा कि इस नाम से लोगों को कन्फ्यूज हो रहा है डॉक्टर राकेश अगरवाल ने कहा कि जबकि इस दवा का योग्रंत भाव प्रकास निगंटू है नाम जिया पोता है लेकिन बाबा रामदेव लाब कमानी के लिए ऐसा कर रहे हैं डॉक्टर राकेश अगरवाल ने कहा कि इस दवा को प्योग मुख्यत है इन्पलिटी में किया जाता है पुत्र जीवक नाम से एक अन्फूजन हो रहा है पुत्र जीवक का जो दूसरा नाम है आईरवेद में वो जिया पोता है पुतर जीवक नाम से लोगे समझते हैं कि इसके लेने से पुतर ही ही होता है जबकि ऐसा नहीं है आईरवेद की जो अथॉन्टिक बुक है भाव प्रकाश निगंटू उसके पेज नमबर 519 वे आफ स्पस्टूर्प से देख सकते हैं कि इसका प्रियोग मुख्यत है इनफर्टिलिटी की प्रावलंस में होता रहा या अन्य और कई इंडिकेशन्स हैं जहा हम इसको यूज करते हैं जैसे सिर में दर्द होने पर पुराने अलसर्स में इसको लोकल एप्लिकेशन में हम इसको यूज करते हैं ये कहीं मेंशन नहीं है पूरी बुक में या इस जिया पोता या पुतर जीव की डिटेल्स में कि इसके लेने से लड़की होते हैं या लड़का होने पे इसको दिया जाता है ऐसा नहीं है दिल में नियाय की आस आखों में आसू लिये महू में बुज़र्ग दमपती पिछवे साथ दिनों से धरने पर है लेकिन महू जिला पिछवासन कुछ ज्यादा ही मश्रूफ है जिसे ना कुछ दिखाई देता है और ना कुछ सुनाई देता है धलती उम्र का ये पढ़ाओ और उपर से घमों की ऐसी मार कि आख से आसू रुकने का नाम ही नहीं ले रहे है महू के थाना सराइल लखंसी के रस्तिपुर गाउं के बुज़र्ग दमपती को दवंगों ने उनके ही घर से बेघर कर दिया दवंगों ने बुज़र्ग दमपती की घर और जमीन पर कवजा कर लिया है नियाय की आस में बुज़र्ग दमपती कलेक्रेट पर धरने पर है पिछले साथ दिनों से बुज़र्ग दमपती धरने पर हैं यहां दमपती बरतन चूला राशन पानी लिए अपने दिन गुजार रहे हैं लेकिन माउज़ दिला परशासन को कुछ दिखाई सुनाई नहीं देता जो कुछ हुआ गलत हुआ और जो हो रहा है वो भी सही नहीं हो रहा है पीडित पिछले साथ दिनों से न्याय की आस में हैं और जिला परशासन है कि कोई सुद नहीं ले रहा नविंद्र सैनी माउ समाचार प्लस नेपाल में भुकम से आई तराजदे के बाद हजारों लोगों की जान चली गई हजारों लोग बेघर हो गए इस हालात में भारत नेपाल की काफी मदद कर रहा है अब आम जन के भी नेपाल की मदद को हाथ आगी बढ़ाएं रसकड़ी में आग्रा में जगा जगा साहता कैम्प लगा कर लोगों से नेपाल के लोगों के लिए सामिगवी और साहता ली जा रही है आगरा से तीन ट्रॉक भीजे जा चुकी है तो वहीं पैजबाद में सिंधी समाथ और दूप्रे समाथ से वी संगठनों ने पीरित लोगों के लिए तीन ट्रॉक रहा सामिगवी नेपाल भीजी और माउस से मेडिकल वेवसायों ने लाखों रुपे की दवाओं को इखटा कर जलाविकारी को स्वाप कर नेपाल भीजनी को कहा है तो लगातार भारत जो है वो नेपाल के साथ खड़ा हुआ है और लगातार नेपाल को जो मदद है वो मोहया कराई जा रही है पत्रकार जागार के लिए टीमे बना कर कैदियों के तलाश में जोड़ गई कोट में चार कैदियां से भागे है पुलिस कस्टेडी से कितने पुलिस वाले थे पुलिस वाले 15-20 थे लगबग यहां पे कितने कैदिया लाए जाते हों रोज देली मेरट के मुंदाली था नक्षेतर के एक यूफदी के साथ कार में गैंगरेप का मामला सामने आया है यूफदी कासबाद के मसूरी में एक मीट पैक्टरी में काम करती है और बिजनौर की रहने वाली है आरोप है कि यूफदी को तीन यूवक नौफ़ी दिलाने के बहाने कार में अग्वा कर ले गए और उसके साथ कामोही क्रेप किया गैंगरेप के बाद बोपहर आरोपी यूफदी को मुंडाली ठाने के गाउं अजराडा के पास खेतों में छोड़ कर फरा हो गए यूफदी ने एक रहागीर की मदद से पुलिस को मामली की सूचना दी जिसके बाद पुलिस ने कारवाई करते हुए तहरीर के आधार पर तीनों आरोपियों पर मुकदमात दर्ज कर लिया है उधर पीडिता का मेडिकल परेक्शन भी कराया गया है मेडिकल पीडिता का मेडिकल जो है वो करा लिएगा हम इक स्वासत की भी इसमें बयान दर्ज करा ले जा रहे है और इसमें जो भी अभ्यूंत है इनके गुरी तो पूरी सुसंगत साक्षे का दिरित करके बिलकुल हमको ठोड़ करवाई करेंगी उदरकानपूर में एक हाईपरफाईल मामले ने पुलिस की नीन उड़ा दी है मामला धाना जीराबाद इलाके का है पुलिस प्रिश्वासन में उस समय हड़कम मजग गया जब पूर्व क्रिकेटर चेतन चोहान की भांजी रोती चिलाती था ने पहुंची दरसल जेतन चोहान की भांजी ने अपने पती पर प्रतार्व करने का आरोप लगा है पीरित की माने तो आरोपी पती उसे अक्सर माता पीरता है वहीं जब पीरित ने मामने की शिकारत अपने परिजनों से की तो मौकी पर पहुंचे पुलिस करनियों को घर के अंदर नहीं गिशने दिया गया इसके बाद आरूपी पती महिला को जिबरदस्ती कार में लेकर अपने साथ जाने लगा जहांसे पीरित महिला परार होकर ठाने पहुंची पीरित महिला को नशे का अंजेक्शन दिया गया था वही पीरित महिला को पुलिस ने अस्पतार में भर्ती करवा दिया है साथ कि आरूपी पती संदीब की तलाश स्टेज कर दी गई है। लाला भी भी आरूपी पती पुलिस की पकड़ से दूरू है। इनको यह नहीं पता कि महां से कैसे लिया है। इनको इनके हाथ में बॉड़ी इंज्यूरीज है। फिलाल तो जो हस्पिटल हम लो लाए हैं तो ताकि बेस्ट मेडिकल ट्रीटमेंट इनका दे सकें। यहां के बेस्ट हॉस्पिटल है। और शामली में एक पंचायत में गाउं के ही दो परिवारों के सामाजिक भहिशकार के फैसले पर मोहर लगा दी। इन दोनों का खुसूर यह है कि दोनों परिवारों के बच्चे प्रेम प्रसंग के चलते फरार हो गए थे। इसको लेकर एक पंचायत आयुजित की गई जिसमें तुगल की परमान जारी किया गया। दाओ ने कहा कि जिस परिवार का लड़का गाओं की इजदत को लेकर परार हुआ है उसे गाओं में नहीं घुसने दिया जाएगा चाहे इसके लिए कुछ भी करना पड़े। सामाजिक बैसकार किया और गाओं में घुसने नहीं देंगे। अगर वे आ भी गए तो गाओं में रहने नहीं दिया जागा। और बुलंशियर गाओं की गंग थाला की पंचाहत के शर्मनाक फर्मान से हर कोई हरान है। इस पंचाहत ने विवायता को एक लाख रुपे और साड़े तीन बीगा जमीन के पदले बेचने का हुकम सुना दिया। दरसल गाओं के ही एक दबंग की गरीब की पत्नी के साथ रिष्टा बना कर उसे एक बच्चे की मा बना दिया। इलाबात की कोतवाली इलाके में मीरगंज रेड लाइट एरिया में एक महिला की बेरहमी से हत्या कर दी गई। जाहिल कर दी है। गटना पर एस्पेसिटी का कहना है कि वो पूरे मामली की जाच कर रहे हैं। उसकी किसी ने धारदार हत्यार से उसको गहल कर दिया। गहल करने के बाद वहां स्थानी लोगों ने उसको किसी चिक्तसाले में ले गए। बाद में उसकी देर रात उसकी मृत्य हो गई। पुलिस पूरे मामले की तहकीकात कर रही है। इन हत्या की कारण वज़े क्या है। क्यों हत्या की गई। हत्या के पीशे कौन है। गाजबाद के साहिवाबाद एलाके से पुलिस ने 5 सटेरियों को गिरफतार किया है। ये सभी आईकेल में चल रहे मैच का सट्टा लगा रहे थे। हो सकते हैं। फिलार पुले जिन के फरार सरगना साथी राकेश की तलाश में हैं और उसके गिरफतारी के लिए हर्याना पुलिस की मदद ले रही है। तीन दिन पहले आये थे? तीन दिन पहले यहां प्लैन आये थे। उदर सीतापुर के तंबोर इलाके के चंतागुर में मांसिक रूप से परिशान चल रहे किशूर को तांतुरिक ने ठीक करने के बहाने से बुई तरह पीटा और शरीर के अन्य हिस्तों को बेदर्दी से पिटाई होने से किशूर की हालत नाजुग बनी हुई है। परिशनों के मताबिट तंतुरिक ने लड़के के सीने पर वैट कर उसे खूप पीटा जिसे उसका जबड़ा भी तूज गया। लड़के की बिगड़ती हाला देखकर उससे जिलास्पतार में भर्ती करा गया है। इस मामले में लड़के के परिजनों ने कांतरिक के खलाफ पुलिस से भी शुकारत की है हाला कि पुलिस इस मामले में बोलने से इंकार कर रही है लेकिन सरकारी डॉक्टरों के मताबिक लड़के के चहरे पर चोट आई है स्मार्टफोन अब बन गया है हम सब की जरुवन लेकिन कई बार हमारा बजट हमें इजाज़त नहीं देता कि हम स्मार्टफोन को अफॉर्ड कर सके मगर स्मार्टफोन की चौहात रखने वालों के लिए आगरा से एक गुड न्यूज है क्या है ये गुड न्यूज देखे हमारे स्रिपॉर्ट में सस्ते स्मार्टफोन के लिए शोरूम दर शोरूम भटकने की जरुवत अब नहीं पड़ेगी आपकी एतलास डाक विभाग में पूरी हो सकती है डाक विभाग मातर 1199 रुपे की कीमत में स्मार्टफोन बेच रहा है टच अन टाइप डिस्पले वाले इस फोन में कई सारी खूबिया है और साथ ही इसमें 1200 रुपे का टोक टाइम भी दिया जा रहा है आगरा में सस्ते फोन से लोग अपने स्मार्टफोन की चाहत को पूरी कर सकते हैं डाक विभाग ने इसी को ध्यान में रखते हुए एक अनोटी पहल की है ये मोबाइल फोन पेंटा मोबाइल कंपनी की तरस से भारत के डाग घरों में सेल किया जा रहा है इस मोबाइल फोन में स्मार्टफोन के सभी खूबिया हैं जिसमें से टॉर्च, बैटरी, से इमेल, सभी तरह की फीचर्स उपलब्ध हैं और ये बहुत हलका है और बारासो रुपे की कीमत का ये है मोबाइल अपने साथ में 1100 रुपे की फ्री टॉक टाइम की सुविधा देता है ये फोन आगरा में प्रताप पुरा के अलावा कुछ प्रमुखडा घरों में उपलब्ध है इसकी सेवा प्रदाता कमपनी BSNL है यानि ये फोन हर उसे इंसान के लिए अच्छी ख़वर है जो स्मार्ट फोन के कदरदान है लेकिन बजट कम होने के चलते अब तक स्मार्ट फोन से दूर है शिव चोहान आगरा समचार प्लस